किसान भाइयों, आज के इस वीडियो में हम जानेंगे बरसात में सब्जी की खेती से बंपर कमाई कैसे करेंगे। बरसात में लगाने वाली कौन-कौन सी सब्जियां होती है, उसे कैसे उगाए जाते हैं, बरसात में बेल वाली सब्जी कैसे उगाई जाती है और बेल वाली सब्जी कौन-कौन सी है, खड़ी फसल सब्जियां कैसे उगाई जाती है, बारिश में सबसे महंगी बिकने वाली सब्जियां कौन-कौन सी है। इससे पहले किसान भाइयों, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें ताकि इस तरह की कृषि जानकारी वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। किसान भाइयों, सब्जियों को लगाने का अलग-अलग सीजन होता है, जैसे सर्दी, गर्मी और बरसात, इन तीनों सीजन में अलग-अलग सब्जियां लगाई जाती है। परंतु कुछ सब्जियां ऐसी भी होती है जो पूरे वर्ष यानी 12 महीने लगाई जाती है, जैसे मूली की खेती, पालक की खेती, पत्ता गोभी, बैगन आदि की खेती। देखा गया है कि बहुत से किसानों बेमौसम सब्जी भी खेती करते हैं। बिना सीजन में की गई सब्जियों की खेती में पैदावार कुछ कम होती है, लेकिन सब्जी मंडी में बेमौसम सब्जियों की कीमत बहुत अधिक महंगी होती है, जिससे किसान अच्छा खासा पैसा कमा लेते हैं। लेकिन कुछ सब्जियां ऐसी भी होती है जो यदि बिना सीजन से लगाया जाए तो उसमें फली बनते ही नहीं। इसलिए आप जब भी सब्जियों की खेती करें तो ऐसी सब्जियां लगाएं जो उस महीने या उस मौसम के लिए निर्धारित हो। किसान भाइयों, बरसात की सब्जियां की बात करूं तो हमारे भारत में बारिश का महीना जून से लेकर अगस्त तक या ज़्यादा से ज़्यादा 15 सितंबर तक होता है। ऐसे में बरसात में जहां कुछ सब्जियां की नर्सरी तैयार की जाती है तो वहीं कुछ सी सब्जी के बीजों की मुख्य खेतों में बुआई की जाती है। तो किसान भाइयों, चलिए जानते हैं कि बारिश में बोई जाने वाली फसलें कौन-कौन सी हैं। मुख्य तौर पर जो सब्जियां होती है वो होती है बेल वाली सब्जियां, खड़ी फसल की सब्जियां और जमीन के अंदर यानी कंद मूल वाली सब्जियां। किसान भाइयों, बरसात में बोए जाने वाले फसलों के नाम इस प्रकार है, जैसे फूल गोभी, पत्ता गोभी, खीरा, बैगन, लोबिया, करेला, लौकी, पालक, तुरई, बीन्स, भिंडी, प्याज, चौलाई, मिर्च, मूली वगैरह। किसान भाइयों, आप जानते हैं बरसात में जड़ वाली सब्जी कैसे उगाते हैं। वैसे तो बरसात में उगाने वाली जितनी भी सब्जियां हैं आप उनकी खेती कर सकते हैं, लेकिन इस बात का ध्यान रहे कि बरसात के दिनों में अपने खेतों की अच्छी तरह से मेड़बंदी कर लें, उसके बाद ही बरसात में सब्जी की खेती करें। बरसात की खेती करने के लिए अच्छी जल निकासी वाली भूमि का चुनाव करना चाहिए। साथ ही जुलाई में मूली की खेती करनी हो तो बलुई मिट्टी वाले ऊंचे जल निकास वाली भूमि का चयन करें ताकि बरसात होने के पश्चात पानी तुरंत खेत से बाहर निकल जाए। बरसात की सब्जी में मूली एक ऐसी सब्जी है जो जमीन के अंदर पैदा होती है। ऐसे में मूली के खेत में अधिक देर तक पानी रुके रहने पर मूली की कंद सड़ने लगती है और इसके कंद में काले रंग के खैरा दाग बन जाते हैं और देखने में बहुत ख़राब लगते हैं, जिससे सब्जी मंडी में इसकी कोई कीमत नहीं होती है। चूँकि मूली बहुत ही नाजुक फसल होती है, यह अधिक देर तक पानी सहन नहीं कर सकती, इसलिए बरसात में अच्छी ढलान वाली बलुई मिट्टी में ही हाइब्रिड मूली की खेती करनी चाहिए। किसान भाइयों, आइए अब जानते हैं बरसात में बेल वाली सब्जियों की खेती कैसे करें। बारिश में लता वाली सब्जियां सीधे जमीन पर न लें, क्योंकि पानी बरसने की वजह से सब्जियां में दाग बनने लगते हैं और फली भी सड़ने लगती है। बरसात के मौसम में बेल वाली जितनी भी सब्जियां हैं, जैसे परवल, नेनुआ, तोरई, करेला, खीरा, चिचीरा इत्यादि, इन सब सब्जियों को लगाने के बाद खेत में बांस का मचान बना लेनी चाहिए। मचान विधि से बेल वाली सब्जियों की खेती करने से इन सब्जियों की फलों में दाग धब्बे नहीं लगते हैं और सब्जियां लटक कर फलती है, इसलिए जितने भी फल आते हैं सीधी और लंबे होते हैं, जिससे मंडियों में अच्छी कीमत मिलती है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं बरसात में खड़ी फसल वाली सब्जियां की खेती कैसे करते हैं। खड़ी फसल वाली सब्जी जैसे बैंगन की सब्जी, भिंडी की सब्जी, पत्ता गोभी, बीन्स आदि बरसात में की जाती है। बारिश के दिनों में खेतों में खरपतवार बहुत अधिक लगते हैं, जिसके कारण रोग और कीड़े बहुतायत लगते हैं और लगातार बारिश होने और खेत में पानी डूबे रहने से सब्जियों के पेड़ों की जड़ें भी सड़ने लगते हैं और देखते ही देखते सभी पौधे उकत जाते हैं और अंत में सूख जाते हैं। इसलिए जून जुलाई में बोई जाने वाली फसलें लगाने से पहले जल निकास वाली भूमि का चयन अवश्य करना चाहिए। किसान भाइयों, अब बात कर लेते हैं बारिश में सबसे महंगी बिकने वाली फसल कौन सी है और इसकी खेती कैसे की जाती है। जुलाई अगस्त यानी बरसात में बोई जाने वाली बहुत सी सब्जियां हैं जिनकी खेती करके किसान अच्छी कमाई कर सकते हैं, परंतु उन सब्जियों का जो भाव है किसानों को महंगी रेट पर मिले इसकी कोई गारंटी नहीं होती। परंतु कुछ सब्जियां ऐसी होती है जिनकी खेती यदि किसान बारिश के मौसम में करते हैं तो लाखों की कमाई कर सकते हैं। बरसात में सबसे महंगी बिकने वाली फसल की खेती के लिए किसान परवल, बोरा, धनिया, मूली, पत्ता गोभी, नेनुआ, कुंदरू, करेला, प्याज की खेती करके अच्छी कमाई कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस वीडियो में हमने जाना कि बरसात में सब्जी की खेती से अधिक मुनाफा कमाने के लिए किन किन फसलों की बुआई करनी चाहिए। अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और हमारे राम फार्मिंग चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। धन्यवाद।